रामायण के सारे पात्र आए एक साथ, भगवान श्री राम की हर तरफ हो रही है बात। अयोध्या नगरी में शुरू हुआ दिवाली का उत्सव, जटायु के बाद अब उद्घाटन देखने पहुंचे जामवंत। अयोध्या में 22 जनवरी को दिवाली मनाने की तैयारियां चल रही हैं। सिर्फ अयोध्या ही नहीं बल्कि पूरा देश एक बार फिर से अयोध्या में ram mandir के उद्घाटन के मौके पर दिवाली का उत्सव धूमधाम से मनाने वाला है। जैसे जैसे उद्घाटन का दिन नजदीक आ रहा है, वैसे वैसे अयोध्या में हर रोज नए नए चमत्कार देखने को मिल रहे हैं। जी हाँ दोस्तों, पहले अयोध्या में हनुमान जी की वानर सेना के आने की खबरें सामने आई थी, फिर उसके बाद जटायु जी ने अयोध्या में दर्शन दिए थे। लेकिन अब एक और ऐसे रामायण के पात्र से आपको परिचित कराने जा रहे हैं जिन्हें रामायण में भगवान श्री राम के कानूनी सलाहकार के रूप में हमेशा याद किया जाता है। जी हां, हम यहां बात कर रहे हैं महाराज जामवंत जी की। कौन थे जामवंत और कैसे वो पहुंचे अयोध्या, बताएंगे आज की हमारी इस वीडियो में। वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिएगा। वीडियो में आगे बढ़ें उससे पहले अगर आप एक सच्चे हिंदू हैं तो सब्सक्राइब करें fact mantra चैनल को और बेल नोटिफिकेशन को ऑल पर लगाएं ताकि कोई भी वीडियो मिस ना हो। दोस्तों, जामवंत रामायण के एक अहम किरदार थे और उन्होंने न सिर्फ त्रेता युग में बल्कि द्वापर युग में भी जन्म लिया था और भगवान श्री कृष्ण को श्री राम के रूप में देखा था। महाराज जामवंत भगवान श्री राम के साथ रावण की लंका को ध्वस्त करने के लिए उनके सहयोगी थे। माता सीता तक पहुंचाने में महाराज जामवंत की सलाह ने ही भगवान श्री राम को रावण की लंका तक पहुंचाने में मदद की। आपको बता दें कि रावण के साथ युद्ध में भगवान श्री राम की सेना के सेनापति भी महाराज जामवंत ही थे। इतना ही नहीं, जब माता सीता की खोज की जा रही थी तो महाराजा जामवंत ने ही समुद्र पार करने के लिए हनुमान जी को और वानर सेना को उनका बल याद दिलाया था। आपको शायद मालूम ना हो कि लेकिन महाराज जामवंत ही भगवान ब्रह्मा के अवतार हैं। पौराणिक कथाओं के अनुसार महाराज जामवंत को अमर होने का वरदान मिला हुआ है। अपने इसी वरदान की वजह से उन्होंने हर युग को देखा और भगवान विष्णु जी के मत्स्य अवतार को छोड़कर कूर्म अवतार से लेकर कृष्ण अवतार तक सभी के दर्शन भी किए। आपको बता दें कि महाराज जामवंत का बामन राम व कृष्ण अवतारों की कथा में जिक्र मिलता है। जामवंत का शरीर भालू मानव का हुआ करता था। आज के भालुओं को उनका ही वंशज कहा जाता है। आपको बता दें कि जामवंत जी बहुत बलशाली थे, उनके सामने युद्ध में कोई भी नहीं टिक पाता था। कहा जाता है कि रावण के साथ युद्ध में जब रावण के पुत्र मेघनाथ सब पर सर्प वर्षा कर रहा था, सभी को सर्पों से बांध रहा था, उस वक्त सिर्फ जामवंत ही थे जिन पर मेघनाथ के इस वार का असर नहीं हुआ। कहा तो ऐसा भी जाता है कि जामवंत जी का सामना रावण के भाई कुंभकर्ण से भी हुआ था। आपको बता दें कि भगवान श्री राम से जामवंत जी ने युद्ध की इच्छा प्रकट की थी और कहा था कि उन्होंने रावण के साथ युद्ध में अपना बल नहीं दिखाया। उन्हें एक तो ऐसा मौका मिलना ही चाहिए जब वो अपने युद्ध कौशल और अपने बल को दिखा सके। तब श्री राम ने उन्हें ऐसा वरदान दिया कि आप अमर रहेंगे और आपको एक बार ऐसा मौका जरूर मिलेगा। आपको बता दें कि द्वापर युग में भी जामवंत जी को भगवान श्री कृष्ण जी ने अपने दर्शन दिए थे और उनके साथ उनकी गुफा में पहुंचकर 27 दिनों तक युद्ध भी किया था। युद्ध के 28वें दिन में जामवंत श्री कृष्ण को पहचान गए थे।
आपको बता दें कि जब भगवान श्री राम ऋषि मुख नामक पर्वत पर पहुंचे तो जामवंत जी ने ही उन्हें सलाह दी थी कि आप बाली से युद्ध ना करें, क्योंकि बाली अत्यंत ही बलशाली था और निश्चित ही उससे युद्ध में राम की पराजय हो जाती। ऐसा इसलिए क्योंकि बाली को यह वरदान था कि वह जिस भी योद्धा से युद्ध करता उसका आधा बल उसके अंदर समा जाता था। बाली को हराने के लिए जामवंत जी ने प्रभु श्री राम से कहा कि उसे हराने का एकमात्र उपाय है ऋषिमुख पर्वत के सात वृक्षों को एक साथ तीर से ढहा देना। प्रभु श्री राम ने उन सात वृक्षों को एक ही तीर से ढहा दिया और बाली वीर गति को प्राप्त हो गया। आपको बता दें कि वो सातों वृक्ष ताड़ के वृक्ष थे जो काफी मजबूत होते हैं। इस तरह से महाराजा जामवंत जी की सलाह से भगवान श्री राम बाली को पराजित करने में कामयाब रहे। दोस्तों, महाराजा जामवंत बहुत ही शक्तिशाली थे और उनके जैसा योद्धा कोई नहीं था। कहा जाता है कि जामवंत जी आज भी जिंदा हैं और युगों युगों से भगवान श्री राम के दर्शन पाने का इंतजार कर रहे हैं। शायद यही वजह है कि ayodhya में उन्होंने स्वयं ही दर्शन दिए हैं। जी हाँ दोस्तों, 22 जनवरी को भगवान श्री राम के भव्य मंदिर का उद्घाटन होने वाला है, जिसकी तैयारियां भी जोरों शोरों से चल रही हैं। भगवान श्री राम के दर्शन करने के लिए जामवंत जी भी पधार चुके हैं अपनी पूरी सेना के साथ। जी हाँ, आपको बता दें कि ayodhya के पास भालुओं का एक झुंड दिखाई दिया है और यह झुंड ram mandir के बहुत नजदीक दिखाई दिया है। राम भक्तों का मानना है कि भगवान श्री राम भव्य मंदिर के उद्घाटन का भव्य नजारा देखने के लिए जामवंत जी स्वयं पधारे हैं। वानर सेना तो पहले से ही ayodhya में विराजमान है। आपको बता दें कि ayodhya में हनुमानगढ़ी नामक एक मंदिर है जहां हजारों बंदर हर वक्त मौजूद होते हैं। 22 जनवरी से पहले ayodhya में वानरों की संख्या भी तेजी से बढ़ गई है। इससे पहले दोस्तों ayodhya के पास जटायु जी को भी देखा गया था। 23 साल से विलुप्त हिमालयी गिद्ध अचानक से झुंड में ayodhya के पास नजर आए थे। अपने प्रभु भगवान श्री राम के आने के बाद उनके भक्तगण एक एक करके प्रकट हो रहे हैं, मानो एक बार फिर से सतयुग आ गया हो। मानो कह रहे हो कि भगवान कितनी देर कर दी आते आते। भगवान श्री राम के भव्य आगमन की भव्य तैयारियां ayodhya में हो रही है। इसी के साथ उत्तर प्रदेश के डिप्टी सीएम केशव प्रसाद मौर्य जी ने एक ऐसा बयान दिया जिससे सुनने के बाद कट्टरपंथियों की रातों की नींदें उड़ गई हैं। जी हाँ दोस्तों, आपको बता दें कि ayodhya में भगवान श्री राम का भव्य मंदिर बनाने के बाद अब सबकी नजरें मथुरा पर टिकी हुई हैं। जी हाँ, मथुरा के शाही ईदगाह मस्जिद और श्री कृष्ण जन्मभूमि विवाद कोर्ट में लंबित है और लोगों को उम्मीद है कि बाबरी मस्जिद केस की तरह ही मथुरा में भी जीत धर्म की होगी और भगवान श्री कृष्ण का आगमन भी जल्द होगा। हर किसी को अब 22 जनवरी का इंतजार है जब ayodhya में धूमधाम से भव्य ram mandir का उद्घाटन किया जाएगा। ram mandir उद्घाटन का इंतजार पूरे देश को है और विदेशी मीडिया की नजरें भी 22 जनवरी के दिन ayodhya में भगवान श्री राम के भव्य मंदिर के उद्घाटन पर टिकी होगी। आपको बता दें कि 22 जनवरी के दिन देश भर में एक बार फिर से दिवाली का उत्सव मनाने की तैयारियां हो रही हैं। ram mandir के भव्य उद्घाटन के लिए 22 जनवरी को माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ जी भी मौजूद होंगे। ram mandir का उद्घाटन पीएम नरेंद्र मोदी ही करेंगे। इनके अलावा देश भर में कई दिग्गज हस्तियां भी इस समारोह में शिरकत करने वाली हैं। इस समारोह में अंबानी, अडानी, टाटा, बिरला, खेल जगत से रोहित शर्मा, विराट कोहली, सचिन तेंदुलकर, वहीं फिल्म जगत से अमिताभ बच्चन, माधुरी दीक्षित जैसे सितारे भी शामिल होने वाले हैं। दोस्तों, ram mandir उद्घाटन में अब बस कुछ ही दिन बचे हुए हैं। इस दिन का इंतजार राम भक्त बेसब्री से कर रहे हैं। ram mandir के भव्य उद्घाटन में किसी तरह की कोई कोताही ना हो, उसके लिए पूरे ayodhya में सुरक्षा के कड़े इंतजाम भी किए गए हैं।
सीआईएसएफ की टीम पूरे अयोध्या में चप्पे चप्पे पर तैनात की गई है। ड्रोन के जरिए हर तरफ नजर रखी जा रही है। अयोध्या के दर्शन करने के लिए कई लोग हजारों किलोमीटर की पैदल यात्रा भी शुरू कर चुके हैं ताकि वह उद्घाटन के दिन अयोध्या पहुंच सके। जय श्री राम के नारे के साथ हर राम भक्त 22 जनवरी का इंतजार कर रहा है। आपको ram mandir के उद्घाटन का कितना इंतजार है बताइएगा जरूर। आज की वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक शेयर जरूर कर दीजिएगा। इस तरह की वीडियोस को देखने के लिए हमारे चैनल को अभी के अभी सब्सक्राइब कर लीजिए। मुलाकात होगी अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।
दोस्तों, आपको स्क्रीन पर दो और वीडियोस दिखाई दे रही हैं, जिसे देखने के लिए स्क्रीन पर क्लिक करें।